इस वक्त की बड़ी खबर बता दें फिरोजाबात से जिलाबादर अरुपी ने महिला की पिटाई की और उसकी हालत संबीर हुई जिसे उचार के लिए जिलाबादर अस्पताल में भड़ती कराया गया और पुलिस मामले की जांस में जुटी है आखिर आपको बता दें कि पूरा मामला क्या है पूरा मामला थाना टुंडला अच्छे तो कि आवाज शिकालोनी का है जहां बेखौस दिलाबादर अप्रादी नहीं कि महिला को अपनी हवाशकार शिकार बनाने का प्रयास किया महिला की मां के द्वरा बताया गया कि उशोचाले गई थी जब वो आपस लोट कर आई तो घात लगाए बैठा आरोपी महिला के साथ असलीलता करना शुरू कर दिया और घर से बाहर मैं थी और कई बार उसको आवाज लगा कर बुलाया तो उसके ना आने बाहर आई एक खुद घर के अंदर पीछे के दर्वाजे से गई जहां देखा कि ओभी होश्य हालत में पड़ी हुई है मेरे सामने आरोपी भगाया और पताया जाता है कि घटना का विरूद करने पर महिला के साथ मार पिट भी की आरोप है कि महिला घर पर अकेरी थी इसी दरार आरोपी घर में गुसा और छेड़ चाड़ करने का प्रयासकन लगा महिला की चीक उकार सुनकर आस पड़ोसी मौके पर पहुँचके और आरोपी मौके से फरार हो गया गटना की सूशना पुलिस को दी गई है और पुलिस ने पुड़त महिला को गंभेर हालत में उप्शार के लिए फुरजाबाद के सरकारी अस्पताल में भटती कराया मौके इच्छे तरदिकारी अभिशेक स्रवास्तों ने बताया कि पड़ता की शिकायत के अधार पर सुसंगत धराओं में मुकदमा दरज कर लिया है और आरोपी के तलाया शुड़ू कर लिया है कि अच्छार हुई है कि कहा की बता है कि कल देर शाम ठाना टूंडला इसने एक आवाशी कालोनी से एक महिला द्वारा यह सूचना दी गई कि उनके साथ घर में खुसके एक व्यक्ति के द्वारा छेड़ शार तथा अबद्रता करने का प्रयास किया गया है जिसको देखते हुए ततकाल ही मौके पर पूलिस वल को भीजा गया है महिला के पती से प्राप्त तहरीर के आधार पर सोसंदर धाराओं में अव्योग पंजिगर किया जा चुका है महिला पूरता स्वस्त तथा इस्थिर है इसमें आरोपित की गिरफतारी है तो पुलिस टीम का गठन किया जा चुका है अगरे मिले कारवाई की जा रही है सीख रही है आरोपित की गिरफतारी सोलिशित की जा जाएगे सुरजाबासे जिला शंपाद दाता तरश्रुन सल्मा के रिपोर्ट